नमस्कार प्यारे दर्शकों सोहाना सफर कायर करम में आप सभी का हर्दिक स्वागत है अभिवादन है भाईयों बेहनों जब कभी हम किसी व्यक्ति से मिलते हैं तो साधार अंतया उससे गुन अउगुन दोन से परचित हो जाते हैं कई बार उससे मिलते ही पता चल जाता है कि ये बहुत गुनी व्यक्ति है बहुत गुनवान है लेकिन कभी-कभी ये भी पता चल जाता है कि इसके अंदर कुछ लुकुछ अउगुन है और उसके मिलते ही उनके अउगुन भी हमारे सामने आ जाते हैं आज हम विशेश रुफे चर्चा करेंगे कि आज कई बार हम सुनते आ रहे हैं बजपन से सुनते आ रहे हैं कि बड़े-बड़े धरम नेता चाहे राज नेता चाहे बड़े-बड़े पदा सीन उच्च पदों पर जो बैठे हुए हैं उनके अंदर भी एक अहम जलगता है अहंकार दिखता है आखिर इस पर विजय कैसे प्राप्त करें इस पर विस्तार से चर्चा करने के लिए आजुपस्थित हैं ब्रह्मा कुमार सुरी भाई जी गीता बहन जी संजय भाई आप तीनों का स्टोडियों में स्वागत है अभिवादन है जैसे हमने सुरू में बताया कि मनुष्य जो है भले बहुत उचे पदों पर बैठ जाता है बहुत अपने उचाईयों पर पहुँच जाता है लेकिन कई बार उनके अंदर को जो अहंकार है जलकता है दिखता है आफिर यह अहंकार क्या है इसके उपर थोड़ा परिवासित कीजी और इसके उपर विजय प्रत कैसे करें अंकार के बारे में तो जानते हैं बहुत लोग पाठ्य क्रमों में भी भासनों में भी लोग एंकार पर कुछ नर्म लाइट जरू डालते हैं लेकिन वो अपने एंकार के बारे में नहीं जानते हैंए और वो मनुस्य जो अपने एगो को पहचानता हो सच मुझे दही मान है। एहंकार है मैंपन रखना मैं बड़ा हूँ मैं बहुत बुद्धिमान हूँ मैं बड़ा अधिकारी हूँ मैं धनवान हूँ बलवान हूँ इस मैंपन में रहना ये एहंकार है और ये मनुस का महनशत्रू है जब तक हम इसको परास्त नहीं करेंगे जब तक हम इसको पहचाने करेंगे नहीं ना तो हम सुक्षेन का जीवन जी सकेंगे और ना हम अपने परिवारों में श्यानती पैदा कर सकेंगे सच मुझे इंकार जब हम देखते हैं चार और सब कुछ दिखाई देता है परिवार डिपार्टमेंट बड़े ओफिसर नेता लोग एक दूसरे के मित्र भी और विरोधी भी विज्यानिक भी और गाओं का खिसान भी गरीब भी तो एक भीकारी भी देखने में आता है कहीं न यह बहुत अच्छा सब्जेक्ट आपने चुना है क्योंकि इसको पहचानने के बाद हम अपनी आंत्रिक शक्तियों में विकास कर सकते हैं अपने टेलेंस को बढ़ा सकते हैं और अपने जीवन को एक सफलता के मार्क पे सहज ही आगे ले जा सकते हैं मैं सोच रहा था जी ज समझता बड़ी उची नजर से अपने को देखता है पर दूसरों के नजर में बहुत चोटा होता है यह बात हम सभी ध्यान रखें और बस एक लक्स बना लें कि हमें इस एहम से अपने को मुक्त करना है चीजे सभी के पास होती है सब कुछ सब के पास है अगर हमें उसका बतल candles यह है कि अहंकारी व्यक्ति को अपने अहंकार को भी जानना आवरश्यक है कि लिख्यें ररी यो इसा आ spirituality से हमें इश्वरिय ग्यान से मिलता है हम लोग भी जब इश्वरिय ग्यान में आए तो पढ़ने लिखने में हुश्यार थे तो एक संगल्प तो रहता था ना रब दिमान हूं और सब लड़कों से हुश्यार मेरा पहला नंबर आता है लेकिन यह नहीं पता था कि यह गलत ह हम सोच रहे हैं और इससे हमें नुक्सान होगा मुझे याद है जब हमने दसवी का एक्जाम दिया तो हम दो फ्रेंड भी थे दोनों स्टूरेंट टोपमोस थे कभी उसका एक-दो नंबर ज्यादे कभी मेरा होता है फैनल एक्जाम में उसके नंबर थोड़े चार कम रह गया है आप से तो निचरली वो जो एक पास्वी दोनर का सर्टिफिकेट मिलता है वो उसको नहीं मिला तो उसके फादर मेरे से बात हम लोग क्लोज थे परीचित मिलने आए कहा इस लड़के को बहुत अभिमान हो गया था मुद्धी का उसका परिनाम है तो मुझे र अभिमान सचमच मनुस के पतन का कारण बन जाता है फिर हम इतिहास भी थोड़ा बहुत पढ़के आये थे जादा तो नहीं उसमें एक बहुत अच्छी चर्चा आया करती थी कि राजबूतों का पतन क्यों हुआ जब यो बहुत सक्ति साली थे तो दोई चीजे गिनाते थे गियासकार अभिमान और इर्षा तो हमारा इस पर ध्यान चलता गया तो जैसे आपने कहा कि मनुस्स अगर अपने अभिमान को पहचान ले तो ये बहुत सुंदर कदम उसने जीवन में आगे बढ़ाया है जिंदगी का आनंद लेने के लिए इस पर ही आज हम सभी मिलके चर जिनके बीच में हम रहते हैं वहाँ पर भी हमारा विकास नहीं हो पाता है तो वास्तों में थोड़ा सा अहंकार को और परिभासित कीजिए कि इसका मूल रूप क्या है और इसकी उपर विजय कैसे पाए शीरीमत भगवत गीता में स्री कृष्ण ने इस पर शब्दों में क लेकिन दूसरों को बुद्दू समझना यह अभीमान है मैं ऐसा समझती हूं कि हर मनुष्य को अपने आपसे भी मिलना चाहिए हम दूसरों को जानने की जिग्यासा रखते हैं हम दूसरों से मिलते हैं परन्त हम कभी खुद को नहीं वलते खुद को नहीं जानने की जिग्य कर देखें, जहां मुझे मेरी विशेस्ताओं का योग्यताओं का पता है, मैं उनसे रूबरू हूँ, वहीं मुझे अपनी खामियों का भी पता रहना चाहिए, और जब मुझे अपनी खामियों का पता चल जाएगा, रिलाइजेशन हो जाएगा, तब मैं उन खामियों को निकालने का भी प्रयास करूँगे, लेकिन उसमें पहला स्टेप क्या होना चाहिए, कि मुझे अपने अंतर मन में झाकना पड़ेगा, बहुत ही इमानदारी से, मैं दूसरे के साथ इमानदार हूँ, बहुत अच्छी ब पता है, वही मुझे मेरी कम्यों का भी बहुत अच्छी तरीके से पता होना चाहिए, अगर मुझे ये मालूम पड़िया कि मेरे में इगो है, और इस इगो के कारण ये ये प्रॉब्लम्स जीवन में आ रही है, मुझे भी खुशी नहीं मिल रही, मेरे अपनों को खुशी नहीं मिल रही, या मैं दूसरों के लिए भी एक अर्चन बन गया हूँ, दूसरों के लिए भैका कारण बन गया हूँ, तो जब ये मुझे पता चल जाएगा कि इस वजह से ये सब हो रहा है, तो मैं उसे निकालने का भी प्रयास करूँ, और देखिए कोई भी चीज निका करा देगा, लेकिन अंदर से छोडने की इच्छा होनी चाहिए, और जब तक मैं I am right, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मैं गलत नहीं हूँ, मैं जो करता हूँ वो सही है, तब तक हम अपनी किसी भी कमी को बुराई को छोड नहीं सकते, जब तक मुझे उसके loss का पता नहीं देखे यहां हमारे भारत में भी कुछ रूल्स बने हुए हैं, चाहे वो सडकों के हो या और और तरीके के हैं, देखे आप गाड़ी में बेल्ट नहीं लगाएंगे, तो आपको 500 रुपे फाइन देना पड़ेगा, एक बार यदि बेल्ट नहीं लगाई और आपको आपकी बेल्ट खीचेंगे, आज ना 500 रुपे का नुकसान हो जाए, हम बहारी जो रूल्स बने हैं, जब हमें उनकी पैनल्टी या उनकी पनिश्मेंट देनी पड़ती हैं, उनकी तो हम धिहान रखते हैं, चाहे बेमन से ही रखे पर रखते हैं, लेकिन ऐसे ही कुछ अंदरूनी नियम तोड़ा, नियम तोड़ा तो हमें आंतरिक रूप से उसकी पैनल्टी देनी पड़ती है, या हमें उसकी पैनल्टी मिलती है, वो क्या होती है, वो हमारी खुशी पे भारी पड़ती है, हमारी शांती को छीन लेती है, हमारे मन में भटकाओ की स्थिती पैदा कर देती हैं मनमुटाव पैदा कर देती है यह हमारी पैनल्टी होती है यह हमारी punishment होती है जो आंतरिक रूप से होती है जिस पर हम गोर नहीं करते अगर हम जैसे बहरों बहरी rules का नियमों का पालन करते हैं यैसे हम आंत्रिक रूल्स का भी पालन करें, तो किसी की ताकत नहीं कि कोई मेरी खुशी को छीले, कोई मेरी शांती को छीले, कही ना कही रूल्स का उलंगन हो रहा है, इसकी punishment, इसकी penalty मुझे देनी पड़ रही है, अगर मेरा जीवन अशांथ है, परिशान है, मैं टेंशन में हूँ, डिप्रेशन में हूँ, मेरे पास खुशी नहीं है, तो कही ना कही कोई ना कोई कमी जरूर है, कही ना कही नियम का उलंगन जरूर हुआ है, और वो मुझे तब पड़ेगा, जब मैं शांती से, बड़े प्रेम से, बड़ी ओनेस्टी से, अपने अंदर जहांक कर देखूंगे, जी जी यही आज की समस्या है, कि मनुश्य जो है, अपने आपको नहीं जहांक पा रहा है, दूसरों को देखता है, दूसरों को अंदर कमी देखता है, ये भी तो अहंकार है, इनके अंदर तो ज़्यादा अहंकार है, भले अपने अंदर भी रहेगा सञ्जाब भई और इसको विश्तार से थोड़ा समझाईए कि जैसे गीता बने बता है कि कई बार व्यक्ति जो है अपने अंदर ज्वाक नहीं पाता है अपने अंदर कमजोरी को देख नहीं बाता है तो आखीर ये जो हम चर्चा कर रहे हैं अहंकार के उपर कि मनुशिक अंदर भले कितने भी गुन हो लेकिन अगर एक अहंकार व्यक्तिक अंदर है तो सच में उजह लगता है उसके चलने में, उसके उठने में उसके बैठने में अहंकारी व्यक्ति के सामने कोई जाना नीचा आता लेकिन सचनुच अखीर अहंकार को किया निकाला भी जा सकता है जरूर निकाला जा सकता है और ऐसे हमने देखे भी है कि जिनका अहंकार पूरी तरह से खतम हो चुका है और इसमें तो मैं यही कहना चाहूंगा कि जैसे गीता में ने बताया ना कि मैं अच्छा हूँ यह बहुत अच्छा संकल्प है अपने लिए लेकिन मैं ही अच्छा हूँ यह हंकार आगया स्वामान है कि मैं अच्छा हूँ और मैं ही अच्छा हूँ यह आगया अभिमान तो अभीमानी वेक्ति है यह तो जिद्ध करेगा यह सिद्ध करेगा अपनी बात को मनवाने का पूरा प्रयास करता रहेगा और उसमें वह चाहे अपनी खुशी 处वानी पड़े किसी को सिद्ध करना है क्योंकि उसको अपना अहंकार सिद्ध करना है तो अहंकारी वेक्ति से अपने आप लोग दूर हो जाते हैं देखते हैंब भैई यह अहंकारी वेक्ति आ गया सामने अब वहां का माहौर वहां का सिस्टम सारा माना गंभीरता में टूबा रहेगा वहा खुशी गायब हो पहचानना तो बहुत ईजी है और उसे निकाला भी जा सकता है क्योंकि हम जो राजयोग का अभ्यास करते हैं इसमें हम अहंकार को खतम करके स्वमान को जागरित करते हैं तो शेल्फ रिस्पेक्ट अर्थात स्वमान यह जैसे जैसे बढ़ता जाता है और अंकार पर विजय प्राप्त होती जाता हूँ मैं बीच में ही इंटरॉप्ट करना चाहता हूँ, मैं सोच रहा था यह अभीमान भाईयों में जादा होता है मेरे मन में एकदम से उत्प्रे रख्षा उत्पन हुआ, मैं सोच रहा था मैं अभी अभी देख कर आया हमारे यहां बहने माता है सेवा में आती है तो रोती बेल रही ते सब जी काट रही थी, एक दोस्को मैं जानता था वो प्रोफेसर एक आधी वहन डारेक्टर, वो भी सब जी काट रही है मैं सोच रहा था भाई अगर कोई डारेक्टर हो यहां आएगा भी ने देखने भी नहीं याएगा भाई साब आप तो बहुत सहाज रुप से बता रहे हैं नहीं अन्भाह है मैंने समाज में लोगों को देखा है कि इस पर विजय प्राप्त करना बहुत मुश्किल काम है क्योंकि हम बड़े-बड़े लोगों को देखा है बड़े-बड़े जो पदों पर बैठे रहते हैं उनका अंकार जलगता है क्या यह सचमुत संभाव है आज ऐसी दुनिया के वा शिर्मत भगवत गीता में भी कहा है यह अभीमान महां तीन सब्दों का परियोग्या अभीमान घमंड और एंकार इन टीनों पर एक योगी विजय प्राप्त कर लेता है तो मैं भी सोचा करता था दुरुवासा रिशी थे योगी थे अक्रोद पर विजय प्राप्त की जी अभीमान भी उनमें था रावन तो बहुत बड़ाई विद्वान था लेकिन एंकार के कान उसका सरवनास हो गया फिर मैं औरों को भी देखता था बड़े बड़े लोग एंकार से पीडित हैं जैसे तो मुझे लगता था इसको जीतना बड़ा कठिन काम है कुछ लोग ऐसे अभीमान नहीं है उनका दूसरा रूप दिखाई देता था लेकिन जब हम बाबा के पास आए इस वर यह विश्विद्याले में आये तो ब्रह्मा बाबा के बारे में सब कुछ देखा और सुना भी तो हम लोग यद भी छोटे थे लेकिन देखते तो थे न और चाहे छोट देखने से उसके बोलने से यदि वह अभीमानी है तो उसका अभीमान दिखाई देता है लेकिन बाबा का चलना भेट ना खाना पीना क्लास में आना इस वर यह महाबा की सुनाना या सबसे मिलना यह एक जलग छोड़ता था सब के उपर कि न्वाबा बाबा सबसे अधिक न मैं कहूँगा मैं जानता हूँ संसार के सबसे बड़े महान तफस्वी होने के बाद भी उन्हें ये कोई अभीमान नहीं था कि मैं तफस्वी हूँ इतने बड़े यक्के मालिक थे वो जिस भगवान ने उनको विस्व कल्यान का अकारिय सोंपा था लेकिन उनके किसी भी व्यवार से यह जलकता नहीं था कि मैं भी कुछ हूँ, बिलकुल सब बच्चे हैं, कोई गलती भी कर देता तो बहुत प्यार से उसको समझाते थे, नहीं तो जब कोई गलती करता है मनुसका अभिमान जलकता है, मैं माली को इसने कर दिया, सुनता नहीं है मेरी, लेकिन कहीं भी दिखाई नहीं देता था, उनको देखकर मुझे अंतरिक प्रेणा हुई, कि नहीं इसको जीता जा सकता है, जब एक ऐसा व्यक्ति जिसने अपने करोड़ों की संपत्ति छोड़ दी, जो सातना के मार्क पे आ गया, जिसको बहुत कोई सुनना और से प्रणख थे, हो सकता है, उन्होंने इस पर कम ध्यान दिया हो, लेकिन अगर मनुसिस के बारे में केरफुल है, तो इसको जीता जा सकता है, जी जी जी, पहुत सुन्दरबाद भाई जी आपने बताया कि संस्था का प्रमूख और संस्था का हेड होकर के भी अपने आपको निमित्त बना करके रखे, और तभी ऐसी संस्थाएं फली भूत होती है, आगे बढ़ती है, हम आपके और विचार जानेंगे इस पर, जहां पर मैं पनाता है, वहां पर अहंकार पैदा हो जाता है, और वो बड़ा रूप बन जाता है, तो सच में कोई व्यक्ति अगर कारी भी करें, और सब के बीच में बड़ावन करके भी रहें, और मैंपन भी न रहें, तो उस आहम को धीरे-दीरे करके कैसे खतम करें हैं, और मनुष्यों के लिए असंभव नाम का शब्द केवले का संभव ही शब्द है, बाकि ऐसा कोई चीज नहीं कि जिसे हम संभव नहीं क कर सकते, यदि मनुष्य ठान ले, तो वो क्या नहीं कर सकता, वो बिगड़ी को बना सकता है, जीवन की धारा को बदल सकता है, दुर्भग्य को वो सोभग्य में परिवर्तित कर सकता है, वो कठिन से कठिन मार्ग को आसान रहा बना सकता है, अगर उसके इरादे बुलंदी पर हो तो, लेकिन जब हम अपने आपको कमजोर समझने लगते हैं, जब हम अपने मन की गुलामी स्विकार कर लेते हैं, तब कही ना कहीं हमारी हार हमें दिखाई देने लगती है, जैसे भाईजी बता रहे थे, तो मुझे भी याद है अमारी मनहोर इंद्रा दादी हुआ करत जो हमें यग्ये की हिस्ट्री सुनाती थी, तो मुझे बड़ी अच्छी बाते लगती थी बाबा की, बहुत ही संपन जीवन था, बहुत ही धनवान रहे हैं वो, लेकिन जब वो यग्ये में आए, संपूरन त्याग किया, संपूरन रूप से समर्पित हो गए, तब छोटे चोटे काम, जो काम उनके कभी सर्वेंट किया करते थे, पांचे सर्वेंट उनके आगे पीछे रहा करते थे, वो छोटे चोटे काम बड़े इसनेह से, बड़े प्यार से सब के बीच में बैठ के किया करते थे, बाबा जैसे, for example, सब सबजियां काट रहे हैं, चार सो लोग और साथ में कुछ ना कुछ सिक्षाई भी देते थे, जैसे चावल में कुछ काला या कुछ पत्थर निकल गया, तो वो प्यार से वो सिक्षा भी देते थे, देखो चावल तो बहुत अच्छे हैं, वाइट है, लेकिन ये जो काला दाना है ना, ये काला पत्थर है ना, ये जीवन को कंक्रीला बना देती है तो ऐसे काम करते हुए बातों बातों में बहुत अच्छी बहुत मिठा से सिक्षा बाबा दे देते थे बाबा ने कभी भी किसी को ये नहीं कहा कि तुम अच्छे नहीं हो या तुम खराब हो या तुम ये काम नहीं कर सकते हो जैसे बाबा के सामने हर प्रकार के बच्चे बैठे रहते थे, कोई-कोई ऐसे भी होते थे, जो करेले से कड़वे होते थे, नीम पर चड़वे होते थे, मना टोटली व्यहवार, बोल, सोच में कड़वाट बरी होती थी, लेकिन बाबा उसे भी बड़े प्यार से कहते थे, तुम तो मेरे मी दे करके चलाते थे उनके जीवन में इगो तो दिखाई नहीं पड़ता तैसे हमारी दाधी प्रकाश मणी थी हमारे लिए आदर्श हमारी रोल मोडल थी इस धरा के लिए एक बहुत सुन्दर तोफा थी हमारी दाधी प्रकाश मणी उनका भी जीवन हमने बहुत नजदीक से देखा जिसमें एहिंकार की बू नहीं आती थी जिसने अपने जीवन में जुकना सीखा हमने कई बार ऐसा देखा कि छोटे किनी ना किनी बात पर या संगठन बहुत बड़ा है आप सी मन मुटाओ पर नाराज हो जाते थे तो दाधी खुद अपने पाउं से चलकर उन लेकिन उनको इस बात का एहम ही नहीं था भाव ही नहीं था कि मैं इतनी बड़ी पोस्ट पर हूँ इतनी आश्रम इतने भाई बहने मेरे अंडर में हैं यह भाव ही नहीं था तीसरी बात हमारी दाधी जान की हमारी दाधी जान की जो पूरे विशो में एक मात्रेसी महीला ह पूरे विश्व में एक मात्रेसी महिला है जो सो साल की होने के बाद भी इंटरनेशनल संस्था का आज भी सुचारू रूप से संचालन कर रही है लेकिन उनके पास जाकर देखिए एकदम नीर एहिंकारी कोई भी एहम नहीं कोई भी इगो नहीं और कभी भी आप उनके पास जाएए ना तो यह नहीं कि वह उपर बैटे तो हम जमीन पर बैठे हैं वह अपनी बाजू में बिठाती है हाथ मिलाती है सर पे हाथ रखती है प्यार करती है उनके पास जाकर ऐसा लगते जैसे हम अपनी दादी मा के पास आए हो वही दुलार वही प्यार हमारी दादियों में हमें देखने को मिलता है यहां चोटे भाव चोटे बड़े भाव का दरीब अमीर का कोई भेद भाव है ही नहीं एक हूमली फीलिंग हमारी दादियों ने हमें दी जबकि वह इतने उचे पद पर बैठी है अगर उनके जीवन में इगो नहीं है और वह अपने एहंकार क को जीत सकती है तो वो मेरे लिए भी पॉसिबल है या तो वो पॉसिबल किसी के लिए नहीं होता और यदि कुछ महानात्माओं ने इस पर विजह प्रात्य की है इस पर अपनी अधिकार दिखाया है कि हम एहंकार को जीत सकते हैं अगर वो जीत सकते हैं तो हम भी जीत सकते ह मैं फिर से वही बात कहना चाहूंगे कि हम जाकें अपने अंदर, जब तक हम जाकेंगे नहीं, रिलाइस नहीं करेंगे, तब तक हम चेंच नहीं कर पाएंगे. आज विशेश रूप से हमने ये जानकारी प्राप्त किया और सीखा भी कि एक व्यक्ति कैसे अपने हम को खतम कर सकता है, उसको नीचा कर सकता है, दूसरे अकुन को विकास कर सकता है. भाई जी आपने बताया कि दादी के बारे में, बाबा के बारे में इस संस्था का प्रमुक, इस संस्था का संचालन करते भी, कैसे बच्चों के साथ, बच्चे बन करके, बड़ों के साथ, बड़े बन करके, सुनने में ता संभाव लगता है, लेकिन चुकि आपने बहुत सुन्द सदर्विचार रखे उसके लिए पुना धन्यवाद कि प्यारे दर्शकों सच मुच इस संसार में असंभव नाम की कोई चीज नहीं है सब कुछ संभव है हम बाल लिकाल से ही ये सुनते आ रहे हैं कि संभव तो सब कुछ है लेकिन करना कोई चाहता नहीं है आज हमने जाना कि इस संस्था का जो प्रमुख अपने जीवन में सब कुछ त्याक करकी भी तपस्या के माध्यम से एक ऐसी चीज पर विजय प्राप्त किया जिसके बारे में हम सास्त्रों में विद्वानों के माध्यम से आचारियों के माध्यम से सुनते आ रहे हैं कि ये हो सकता है क्यों ने हो सकता हमारी विद्वानों ने आज बताया कि अगर इसके उपर थोड़ा प्रयास किया जाए इसके उपर थोड़ा मेहनत किया जाए तो सच मुच विजय प्राप्त किया जा सकता है थोड़ी सी चेकिंग के उसकता है उसको ध्यान देने के उसकता है अंद झाल